Sakhi Saheli.
हमारी सभी सखियों को, सहेलियों को, सारे सुनने वालों को Chanchal Verma
और बुआ का नमस्कार।
नमस्कार।
और चंचल बिटिया?
बस बुआ ठीक हैं, बट अभी बारिश देखो ना, पहले तो गर्मी थी तो हम बोल रहे थे बारिश हो जाए, बारिश हो जाए।
हम्म।
अब तो पूरे सिर्फ मुंबई में क्यों, पूरे देश भर में बारिश ऐसी हो रही है और कई जगह तो ऐसा तूफान मचाया है बारिश ने कि वाकई में कह सकते हैं कि जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है।
हम्म। है ना? देखो यही तो
जब बरखा रानी आती हैं तो बड़ा धूम मचाती हुई आती हैं।
तुम तो मेरी बात ही नहीं सुन रही हो। देख लीजिए श्रोताओं, हमने इनसे बस कहा चंचल बिटिया और ये शुरू हो गई। एकदम बिल्कुल मतलब छूट गई बुलेट की तरह, <laughs> गोली की तरह निकल आई बातें। अरे हम अपना हालचाल बताने जा रहे थे, कुछ तुम्हारा <laughs> चलो अब तो देखो सब बारिश में बह गया और बाकी तो सब ठीक ही दिख रहे हैं ना।
अच्छा बुआ बताइए। हाँ बुआ।
तो चलो ठीक है, तुमने भी मान लिया कि हम ठीक ही होंगे, मस्त रहते हैं हमेशा तो हम ऐसे ही रहेंगे। चलो अच्छी बात है।
अरे बुआ आपसे तो हम प्रेरणा लेते हैं मस्त रहने की। और
हाँ तो यही तो हम कह रहे हैं कि हमें मालूम था कि तुम समझ गई कि हम तो मस्त होंगे, लेकिन इस मस्ती में ऐसा ना हो कि विषय विषय कहीं तुम भूल जाओ, तो बता दो पहले हम क्या क्या सुनवाने वाले हैं अपनी सखियों को।
बुआ आपके और हमारी तरह एक वीर महिला की बात करेंगे।
ऐसा मतलब तुमने भी उसी में ले लिया।
ये हुई एक मजाक की बात, लेकिन आज का दिन वीरांगना का दिन होता है, तो इस सखी विशेष में जिस वीरांगना को हम लेने वाले हैं, जिनकी कहानी हम साझा करेंगे, वो है उदा देवी पासी।
लेकिन हम्म जी। जी हाँ, और दोपहर में नींद की झपकी बड़ी मज़ेदार होती है और सभी को बड़ा मज़ा आता है। सबने तरह तरह से बातें की हैं, वो झपकी का आनंद भी लेंगे, लेकिन सो कर नहीं, हम बात करके लेंगे। और
झपकी लेकर आ चुके हैं हमारे सुनने वाले इस समय, और वो बिल्कुल अभी कहते हैं ना कि तन्मयता से प्रोग्राम सुन रहे हैं, झपकी क्योंकि उनकी हो चुकी है।
है ना? हाँ। हम्म हो चुकी है। तो भाई आपका स्वागत है कार्यक्रम में, जिन्होंने झपकी ले ली है या जो चार बजे के बाद लेंगे, भाई तब भी मत लीजिएगा, हमारे बाकी कार्यक्रम भी बहुत अच्छे हैं।
हम्म
और क्योंकि फिर व्यंजन बनाइएगा, फिर कहिएगा हम चाय बनाएंगे, हम कुछ चटपटी चीज़ें बताएंगे, कुछ मीठी चीज़ें बताएंगे, ये तो हम्म जी हाँ, यही तो हम कह रहे हैं कि क्योंकि अकेलापन जो है कभी कभी नुकसानदेह होता है, कभी फ़ायदेमंद होता है।
हम्म कुल मिलाकर अकेला नहीं छोड़ना है किसी को।
तो क्या नुकसान है, क्या फ़ायदे हैं, ये आप हमें बताइएगा, कुछ हम बता देंगे। तो भाई हमारे साथी भी इंतज़ार कर रहे हैं उदा देवी के बारे में जानकारी, और इन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश जनसंख्या के हिसाब से हमारे देश का सबसे बड़ा राज राज्य है और उसकी राजधानी लखनऊ से ताल्लुक़ रखती हैं।
हम्म हम्म
बिल्कुल सही बात है। आज उन्हीं की कहानी हम लेकर आए हैं जिन्होंने छत्तीस अंग्रेज़ों को मौत के घाट अकेले उतार दिया था।
हम्म
अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की नायिका वीरांगना ऊदा देवी बहुत साहसी महिला थी और उनकी जयंती 14 अप्रैल को पूरे भारतवर्ष में बहुत धूमधाम से मनाई जाती है।
और ये वीरांगना थी, बहुत एक स्वतंत्रता सेनानी थी। जब अठारह सौ सत्तावन में पहली बार आज़ादी का बिगुल बजा था, यानी कि उस समय लड़ाई शुरू हुई थी आज़ादी की, एक बार जब शुरू हो गई थी, उसके बाद वो थम गई थी कुछ समय के लिए, लेकिन जब पहली बार बिगुल बजा तभी इन्होंने भी भाग लिया उस दौरान इस लड़ाई में।
हाँ बिल्कुल।
और अवध के जो छठे नवाब थे वाजिद अली शाह, उनका जो महिला दस्ता था उसकी ये सदस्य थी।
जी हाँ, और उन्होंने कई दस्ते बनाए थे उनकी संगीत प्रियता तो सभी जानते हैं लेकिन और भी जो उनकी कहना चाहिए कि चेतना की बात है, जो उन्होंने ये महिला दस्ता बनाया उसके बारे में लोग कम जानते हैं और इसकी बात ज़्यादा होती है। अट्ठारह में नवाब बनने के बाद ज़ाहिर है कि उनकी ये चीज़ें पता चली और उन्होंने उदा देवी के जो लखनऊ में जो उन्होंने कई वर्गों के लोगों को नौकरी दी और ज़ाहिर है उन्हें अवसर दिया। इसी तरह से उनके पति को भी नौकरी मिली थी, उदा देवी के पति। मक्का पासी भी एक साहसी और पराक्रमी व्यक्ति थे जो सेना में भर्ती हो गए थे। वाजिद अली शाह ने अपनी बेगम को भी सैनिक योग्यताएँ दिलाई थी, अपनी बेगमों को भी, बहुत सारी बेगमों को। और इसी के साथ साथ उन्होंने फुर्तीली स्त्रियों का सुरक्षा दस्ता भी बनाया, जिसे सैनिक प्रशिक्षण भी दिया गया था।
और वो उन दिनों महिला महिलाएँ जो होती थी, जो महल की सेविकाएँ भी होती थी, वो मुख्यधारा से कुछ अलग महिलाएँ होती थी जिनका काम हुआ करता था खासतौर पे सेवा करने का।
हाँ।
लेकिन उन्हीं में से जो भाई जिनमें जज्बा है, साहस है, उनको चुन चुनकर सैन्य शिक्षा के लिए प्रशिक्षित किया जाता था। और उदा देवी में देश प्रेम और सेवा का बड़ा जज्बा था, जिसके चलते वो पहले एक सेविका रही और बाद में इस सैनिक दस्ते की वो सदस्य बन गई। नवाब वाजिद अली शाह के बेगम हजरत महल की सुरक्षा में वो तैनात थी और जिस पलटन में वो थी उसकी वर्दी काले रंग की हुआ करती।
हाँ। काले रंग की थी, कई रंग की उन्होंने पलटन बनाई थी, सबको उसी रंग के हिसाब से, वर्दी के रंग के हिसाब से नाम भी दिया था वाजिद अली शाह की जो महिला पलटन थी। अब बात करते हैं 10 जून अठारह को लखनऊ के चिन्हट कस्बे के पास ही इस्माइलगंज में हेनरी लॉरेंस के नेतृत्व में एक तरफ़ ईस्ट इंडिया कंपनी की फौज थी, दूसरी तरफ़ मौलवी अहमद उल्लाह शाह की भी अगुवाई में संगठित विद्रोह जो है सेना थी, जो विद्रोह का सामना कर रही थी।
हम्म।
इस ऐतिहासिक लड़ाई में मक्का पासी वीर गति को प्राप्त हो गए थे। उदा देवी के मन में मृत्यु के प्रतिशोध की उनके जो पति जो शहीद हो गए थे, उनके तो प्रतिशोध की ज्वाला थी ही, लेकिन कहीं ना कहीं देश को आज़ाद कराने का जज्बा ज़्यादा हिलोरें ले रहा था और उन्होंने जीवन, अपने पति के जीवन काल से ही सैनिक के रूप में अपनी शिक्षा पूरी कर ली थी, यानी कि जज्बा पहले से था।
हम्म हम्म। हम्म। और बिल्कुल सही बात है।
जी।
वो अठारह सत्तावन के सैन्य विद्रोह में जब बहुत सारे सैनिक मारे गए थे, इस विद्रोह के समय ब्रिटिश फौज द्वारा लखनऊ को की जो है घेराबंदी कर ली गई।
हम्म।
16 नवंबर अठारह सत्तावन का दिन था। सिकंदर बाग में लगभग 2000 भारतीय सिपाहियों ने शरण ले रखी थी और उन पर एक साथ ब्रिटिश फौज ने चढ़ाई कर दी और इनका नरसंहार कर दिया गया। और ऐसा मतलब दुर्गम दृश्य था ना कि वहाँ सिपाहियों की लाशें ही लाशें बिछी हुई थी।
जी हाँ। हाँ। लाशें ही लाशें दिखती थीं और यहाँ तक कहा जाता है कि सिकंदर बाग चौराहे पर आधे हाथी जितना खून बह रहा था, इतना लोग उस समय के लोग वर्णन करते हैं। इस लड़ाई के दौरान उदा देवी ने पुरुषों के वस्त्र धारण कर खुद को एक पुरुष की तरह तैयार किया और सिकंदरबाग इलाके में एक घना चौड़ा पीपल का पेड़ हुआ करता था। लड़ाई के समय वो अपने साथ एक बंदूक और कुछ गोला बारूद लेकर उस ऊँचे पीपल के पेड़ पर चढ़ गई।
और चढ़ने के बाद जो ब्रिटिश हमलावर सैनिक थे उनको सिकंदर बाग में तब तक उन्होंने प्रवेश नहीं करने दिया जब तक कि उनके पास जितना गोला बारूद था वो खत्म नहीं हुआ।
जी।
और इस दौरान उन्होंने 36 अंग्रेज़ सैनिकों को मार गिराया।
16 नवंबर अठारह के सैन्य विद्रोह की घटना जहाँ घटी वहाँ कैप्टन वॉयस वॉयलस और डाउसन पहुँचे और अंग्रेज़ सैनिकों की लाशें देखकर दंग रह गए। उसी समय डाउसन ने पीपल के पेड़ की तरफ़ देखा, वहाँ कुछ हलचल होने का अंदेशा जताया, लेकिन ये पता नहीं चल पा रहा था कि गोलियाँ कहाँ से चल रही हैं।
और जब उन्हें पता चल गया कि गोलियाँ कहाँ से चल रही हैं, वो एक बड़ा सा पीपल का पेड़ है और उन्हें लगा कि उस पर कोई सैनिक बैठा हुआ है जो गोलियाँ चला रहा है और लाल रंग की सी एक पोशाक भी उन्हें वहाँ पर नज़र आई। फिर उन्होंने नीचे से उस पर गोलियों की बौछार कर दी और उनका पूरा शरीर गोलियों से छलनी कर दिया।
छलनी कर दिया और फिर ये ऊपर से गिर पड़ी। जब नीचे गिरी, खून से लथपथ थी और जब गिरने के बाद पता चला अंग्रेज़ों को कि ये तो पुरुष नहीं है, महिला है, फिर उस महिला की पहचान उदा देवी के रूप में की गई और इस तरह से उन्होंने अंतिम सांस तक अंग्रेज़ों से मोर्चा लिया और खुद वीर गति को प्राप्त हुई। उदा देवी ने वीरता की मिसाल पेश कर सभी को दंग कर दिया। कैप्टन वॉयल्सन और डाउसन को जब ये पता चला कि ये सिपाही नहीं, सिर्फ़ एक स्त्री थी, तब सबके बहुत तब सबके सब भौचक्के रह गए। कैप्टन ने वीरांगना उदा देवी की बहादुरी देखकर अपनी हैट उतारकर सलामी दी और उसकी आँखें भर आईं।
वाकई में बहुत बड़ी बात है और भले ही इतिहास के पन्नों पर बहुत ज़्यादा ज़िक्र ना मिले हमें उदा देवी का, लेकिन लखनऊ और इसके आसपास के जो क्षेत्र हैं, वहाँ इनकी बहादुरी के किस्से, कहानियाँ आज भी नाज से सुनाने वाले बहुत सारे लोग मौजूद हैं और इस संग्राम में जो उन्होंने बलिदान दिया, इसकी स्मृति में उदा देवी की एक मूर्ति भी लगाई है, गई है सिकंदर बाग के परिसर में।
हम्म। जी। जी हाँ वीरता की ये कहानी लोक कथाओं में और वहाँ के रहने वालों की याद में आज भी ज़िंदा है। आज़ादी के संग्राम के महानायिका वीरांगना उदा देवी पासी को विनम्र श्रद्धांजलि और हम शत शत नमन करते हैं।
और ऐसी ही लोगों की बदौलत, ऐसे ही वीरों की बदौलत आज ये आज़ादी हमें मिली है।
हम्म। बिल्कुल।
हम्म और अगर प्यार हमसे बिछड़ जाए तो हमें लगता है कि हम बड़े अकेले हो गए हैं।
अकेले हो गए या यूँ कहें कि कहते हैं भी ना कि ये तो बात हो गई मोहब्बत वाली, वैसे भी कहते हैं एक से भले दो।
<laughs> बिल्कुल सही बात है। और
सही बात है, फिर अकेलापन होगा तो क्या करेंगे?
अकेलेपन हर चीज़ के बुआ कहते हैं ना कि हर सिक्के के दो पहलू हैं तो इसी तरह से कुछ अच्छा है कुछ बुरा है तो ऐसे ही बहुत सारे फ़ायदे भी और नुकसान भी हमारे सुनने वाले भी लिखकर भेज रहे हैं।
हाँ। हम्म।
हमारे एक साथी लिखते हैं कि अकेले रहने का फ़ायदा और नुकसान कैसे कह सकते हैं? कोई भी अपने इच्छा से अकेला नहीं रहता। आजकल सभी अपने पढ़ाई या नौकरी के चलते बाहर जाना पड़ता है उन्हें। और जब हमारे अपनों को कुछ अपनी मर्ज़ी का अपने देश में नहीं मिलता तो वो मजबूर होकर बाहर चले जाते हैं और अकेलापन उनके लिए तो मजबूरी ही है।
हाँ ये बात बिल्कुल सही है और वैसे हमारे साथी ये भी कह रहे हैं कि एकांत और अकेलापन में थोड़ा सा फ़र्क भी है है ना?
हम्म।
ये कहते हैं एकांत जो है सृजन करवाता है और अकेलापन निराशा लाता है, ये बात भी सही है, क्योंकि एकांत में आत्मचिंतन होता है और फिर इन्होंने ये भी लिखा है, जब विविध भारती में हमारे मित्र कमेंट लिखते हैं, तब कुछ पल वो एकांत में होते हैं और सोचते हैं, फिर लिखते हैं, इसलिए <laughs> एकांत का हमारे जीवन में महत्वपूर्ण स्थान है। तो भाई ये बहुत अच्छा उपयोग है एकांत का, है?
और एकांत में आप रेडियो चला के बैठ जाइए तो हो सकता है आपको आपके मनपसंद के गाने सुनने को मिल जाए या कोई कहानी अगर आ रही है तो उसमें आपका मन रम जाए।
हाँ।
इसी तरह से लिखा है कि आपका अकेलापन भी आपका अच्छा दोस्त होता है।
बिल्कुल।
बिल्कुल सही बात है।
हम्म।
हम अकेले होते हैं तो अच्छी अच्छी बातें दिमाग में आती हैं और लोग सोचते हैं कि अकेले वाला अकेले रहने वाला इंसान तो दुखी रहता है। लेकिन अगर अकेले रहना आपने सीख लिया है तो आपने ज़िंदगी को जीत लिया है।
जी हाँ तो
जब आप खुश रहना सीख जाएँगे तो अकेलेपन का भी एहसास नहीं होगा। लोग कहते हैं कि अकेले रहने वाले लोग जीनियस होते हैं।
हम्म। <laughs>
अकेले रहना मजबूरी हो सकता है, लेकिन उसे अपने ऊपर हावी नहीं होने दें और अपनी ज़िंदगी में इसे आत्मसात कर लें।
तो जैसे बाकी चीज़ों के लिए चंचल बिटिया हम लोग कहते हैं ना कि जो भी स्थिति है जैसे अकेलापन है या आपको एकांत मिला है अकेलापन जैसे बातों से लग रहा है ना जैसे हमारे साथी भी लिख रहे हैं कि एक अकेलापन मजबूरी में मिलता है और एकांत आप तलाश करते हैं है ना?
हम्म।
आप ढूंढते हैं कि हाँ। भाई अब बहुत हो गया थोड़ी देर हमें एकांत दो या हमें अकेलापन चाहिए तो वो शायद एकांत होता है जिसमें हम सृजन करते हैं या कुछ सोचते हैं या कुछ नहीं तो आराम ही कर लेते हैं।
हम्म। कई बार हमारे कुछ काम ऐसे होते हैं जिन्हें हम बहुत ज़्यादा कोलाहल में नहीं कर सकते, उसके लिए हमें अकेलापन चाहिए होता है।
जब हाँ।
ख़ासतौर पे जो लिखने से संबंधित जिनके काम हैं, उन्हें अकेलापन चाहिए होता है क्योंकि उस समय उनका दिमाग शांत अवस्था में होता है, तभी वो उस शांत मन से जिस चीज़ के बारे में सोच रहे हैं उसे वो कागज़ पर उतार पाते हैं।
बिल्कुल। जी। हम्म। कागज़ पर उतार सकते हैं या सोचने की जो समय की स्थिति है यानी कि हम कुछ नया लाएँ जो कहते हैं ना प्लॉट भी तैयार करना हम्म।
हाँ। हम्म।
कहानी का कविता का या कोई विषय सोचना है कि अच्छा हमें नई कहानी लिखनी है तो उसका प्लॉट क्या होगा वो भी सोचने वाली जो प्रक्रिया है उसके लिए हमें एकांत चाहिए ही होता है।
हाँ, बिल्कुल। क्योंकि बिल्कुल हमें उस जगह पर जाकर सोचना होता है, उस किरदार में जाकर सोचना होता है।
हाँ।
अगर हम कोई गीत या कविता भी लिखें तो उस परिस्थिति में, उस माहौल में हमें जाना पड़ेगा, तभी तो हम सोच पाएँगे और लिख पाएँगे।
बिल्कुल सही बात है और यही तो हम कह रहे हैं भाई कि वहाँ जाना पड़ता है उसके लिए एकांत चाहिए। एकांत और अकेलेपन को लोग एक जैसा ही मानते हैं हमारे साथी लिख रहे हैं। लेकिन ये सच नहीं है इन दोनों का अर्थ अलग अलग है। जब किसी व्यक्ति के जीवन में परेशानियाँ चल रही होती हैं उसे समस्याओं को दूर करने का कोई उपाय नहीं मिल रहा होता है जब वो निराश होने लगता है तब वो भीड़ में अकेलापन महसूस कर सकता है जबकि एकांत आनंद देता है। अकेलापन निराशा लेकर आता है। अके, अकेलेपन में व्यक्ति नकारात्मक विचारों से घिर जाता है। उसे कहीं भी कोई उपाय नहीं सूझता जिससे उसकी समस्याएँ खत्म हो सकें। नकारात्मक विचारों से व्यक्ति अकेलापन बहुत ही गंभीर हो जाता है जबकि एकांत में व्यक्ति को आनंद मिलता है। एकांत में प्रसन्नता मिलती है मन शांत रहता है भगवान की ओर मन का झुकाव होता है एकांत में हम ध्यान कर सकते हैं नए नए सकारात्मक विचार आते हैं जीवन में सुख और आनंद का अनुभव होता है।
और जब हमें किसी मजबूरी में ये अकेलापन मिला होता है तब हम ज़रूर कह सकते हैं कि ये हमें नुकसान दे जाता है, क्योंकि उस समय हम अवसाद से घिर जाते हैं। तो एकांत और अकेलेपन का अंतर बड़े अच्छे से
बहुत अच्छे से हमारे साथी ने भेजा है। लेकिन चंचल बिटिया एक बात है इनकी इसी बात से ये स्पष्ट हो रहा है कि जो भी चीज़ें इन्होंने बताई कि जो हमें अकेलेपन में जो चीज़ें हमें घेरती हैं तो क्यों ना हम इस अकेलेपन को एकांत नाम दे दें और हम सोचे कि नहीं हमें ये अवसर मिला है और चलो हम कुछ सृजन का काम करते हैं कुछ अच्छा सोचते हैं कुछ नई रचनाएँ सोचते हैं या नहीं रच, नई रचनाएँ सोच सकते हैं तो कम से कम जो पुरानी चीज़ें हैं उनको ताज़ा कर लेते हैं ये मौका मिला है हमें है?
जी। हम्म। बिल्कुल सही बात है, इसीलिए तो लिखा है कि अकेलापन घातक नहीं है, ये हमारे साथी नहीं लिखा है।
हम्म।
कई बार परिस्थितियाँ इंसान को अकेला रहने को मजबूर करती हैं, तो कई बार इंसान अपनों के बीच घिरा हुआ भी अपने को अकेला महसूस करता है।
अच्छा।
ये इंसान पर निर्भर करता है कि वो अकेलेपन से खुश है या दिन रात ये सोचकर ही दुखी है कि मैं अकेला हूँ।
हाँ।
परिस्थितियाँ कैसी भी हों, लेकिन अकेले रहने के फायदे बहुत हैं, ऐसा हमारे साथी का कहना है।
हम्म ये क्या बात है बहुत अच्छी बात आप सभी ने लिखी है। ये बात तो है कि जैसे ना कि जो कह रहे हैं हम कि आप उसको मान लीजिए कि ये आपने बुलाया है और इसका स्वागत कर लेते हैं और इसका कुछ फ़ायदा उठा लेते हैं।
हम्म।
वो आपको कहीं कुछ दबाने की कोशिश कर रहा है तो आप <laughs> उसका फ़ायदा उठा लीजिए फिर वो महसूस करे वो महसूस करे कि अरे हम क्यों आ गए इनके पास।
बिल्कुल, हमें दबा देना है इसे।
<laughs> नहीं लेकिन ये जो अकेलापन है वो कहीं से आपको कहीं और न ले जाए।
हम्म।
इसके लिए आप तैयार रहिए और कुछ उसकी व्यवस्था करते रहिए। जैसे हमारे साथियों ने बड़े अच्छे अच्छे सुझाव ही के तौर पे कह सकते हैं ना कि आ, कैसे लें इसको। जैसे अकेलापन आपके जीवन की ऐसी स्थिति है जिससे कि आप अपने और बाकी लोगों से अलग हो जाते हैं सभी से अलग थलग महसूस करते हैं और इसी बात को बहुधा नकारात्मक रूप में ले लेते हैं। पर असल में अकेलापन कोई बुरी बात नहीं है बल्कि आप खुद के साथ जुड़ने का मौका मिल जाता है। बेहतर तरीके से जानने के लिए अपनी खूबियों को निखारने के लिए अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए और एक सफल जीवन पाने के लिए नए रास्ते को ढूँढने के मौके पा सकते हैं। इंसान को उसकी ताकत से परिचित कराता है अकेलापन जब हम दूसरों के साथ होते हैं उन पर निर्भर होते हैं और अकेले रहकर हम आत्मनिर्भर मज़बूत इच्छा शक्ति के साथ अपने जीवन को सही ढंग से जी सकते हैं।
बिल्कुल वही अपनी सोच वाली बात आती है कि आप सकारात्मक तरीके से ले रहे हैं इसको या नकारात्मक तरीके से। अगर अपने सोच को, अपने नज़रिए को आपने सकारात्मक बना लिया तो हर परिस्थिति से आपको उबरने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, तकलीफ नहीं होगी।
दिक्कत नहीं आएगी।
इसी तरह से एक साथी ने लिखा है कि पहले आपको बता दूँ, अकेलापन किसी को मजबूरी में मिलता है और किसी को, कुछ लोगों को मोबाइल और सोशल मीडिया के कारण वो अकेलेपन का शिकार हो रहे हैं।
बिल्कुल सही बात है। ओहो।
ये आज की जो बात है उससे उन्होंने जोड़कर लिखा है कि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, वहीं अकेलेपन के भी दो सिरे हैं।
बिल्कुल सही बात है।
अकेलेपन से कुछ फायदा तो इंसान का भी है, ये कि हम अपने बारे में चिंतन मनन कर सकते हैं, जो हमारे अक्सर सारे साथियों ने इस बात को लिखा ही है। और दूसरी तरफ इन्होंने लिखा है कि अकेलेपन से मानसिक त्रासदी भी बढ़ती है।
हाँ बिल्कुल सही बात है। तो लगभग यही सारी बातें हमारे बहुत सारे साथियों ने लिखा है, डिप्रेशन में पढ़ सकते हैं, अकेलापन एक सीमा तक सही है। इन्होंने लिखा है कि कुछ समय बाद अपने आप सामान्य जीवन धारा में लोग आ जाते हैं, कुछ समय अकेलापन से हमें अपने बारे में सोचने का अवसर मिलता है, सही दिशा ढूँढने में मदद मिलती है। कुछ सारी चीज़ें लगभग हमें लगता है चंचल बिटिया लगभग सारी बातें सबने यही लिखी हैं कि इस अवसर का सदुपयोग भी हमारे सकारात्मकता पर निर्भर है, अन्यथा इसके विपरीत असर भी देखे जाते हैं। सकारात्मकता लोगों को अपने अभीष्ट तक पहुँचने तक देखा गया है।
इस बारे में जब बहुत शोध किए गए ना तो कुछ लोगों का स्वभाव बड़ा घुलने मिलने वाला होता है, लेकिन कुछ लोग जो घुलने मिलने से बचते हैं, अकेले रहना पसंद करते हैं, तो शोध कहते हैं कि कुछ लोग शर्मीले होते हैं, इसलिए वो दूसरों से मिलने से बचते हैं और अकेला रहना पसंद करते हैं।
तो हम्म हाँ हाँ।
वहीं कुछ लोग महफिलों में जाना उनको पसंद ही नहीं होता, इसलिए वो अकेले रहते हैं।
<laughs>
और कुछ लोग होते हैं जो मिलनसार होने के बाद भी अकेले ही वक्त बिताना बिताना पसंद करते
बिताना पसंद करते हैं। मतलब थोड़ी देर चाहिए उनको, थोड़ी कोलाहल, थोड़े दिन एकांत चाहिए।
हाँ।
तो देखो सब कुछ तो चाहिए सबको जीवन में ना। और ये भी लिख रहे हैं कि आ, हमारे साथी कि अकेलापन हमारी समझ में नुकसानदेह है। चौवालीस साल पहले प्राइवेट नौकरी के दौरान परिवार को गाँव में छोड़कर कहीं खोए कितने पोए थोड़े में पता बता नहीं सकते।
हम्म।
और इन्होंने लिखा है परिवार में साथ रहते हैं तो हर सुख दुख में शरीक हो सकते हैं आपके प्रति सभी का स्नेह रहेगा नहीं तो सब यही कहते हैं यहाँ कोई जिए मरे उन्हें तो नौकरी से फुर्सत नहीं है मतलब कि आप अकेले अपने ही परिवार से कट गए। इसी प्रकार घरों घर की इन्होंने महिलाओं की बात की है जिनके पति नौकरी में हैं।
बिल्कुल सही बात है हाँ।
वे इस समस्या से सबसे ज़्यादा परेशान है क्योंकि पड़ोसियों से अच्छे संबंध न होने से वे असुरक्षित महसूस करती हैं। पति के घर पहुँचने पर सबसे ज़्यादा अकेलेपन का रोना रोती हैं, कहती हैं कि आज हम अकेले पड़ गए, नहीं तो पड़ोसी पड़ोसी हम निपट लेती, तुमने आने में देर कर दी। अब भाई ये तो बड़ी कभी कभी होता होगा भाई ऐसे, इन्होंने लिखा है ऐसी अकेलेपन की तमाम कहानियाँ हैं, तो भाई ऐसी स्थिति ना आने दे, पड़ोसियों से अच्छे संबंध रखें, हैं?
अपने जो बहुत सारे श्रोता हैं जो बहुत अलग अलग बातें लिख रहे हैं कमेंट्स कर रहे हैं वो पढ़ने के लिए।
हाँ।
तो
भाई देखो ऐसा है ना कि ये जो हमारे साथ इस समय जुड़े हैं इन्हें तो अकेलापन बिल्कुल नहीं लगता है, लेकिन अनुभव इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे साझा किए हैं और अगर आप रहेंगे भी तो हम आपको रहने नहीं देंगे, है ना?
हम्म। जी। <laughs> बिल्कुल। यहाँ हम एक से भले दो हैं और वहाँ वो एक से भले दो यानी कि एक वो और एक उनका साथी रेडियो।
हम्म। उनका साथी रेडियो। भाई देखो अरे तुमने क्या बात कह दी, ऐसे ही हमारे एक साथी ने लिखकर भेजा है। देखो ये लिखते हैं कि एक से भले दो, बात सही है, तो भाई अपने साथ अपने भगवान को जोड़ लो, दो हो गए, और भगवान की जगह आप कोई भी जो आप इष्ट है या प्रकृति है किसी को भी जोड़ लीजिए।
जी।
अपनी यादों को, अपने शौक को या किसी काम को साथी बना लें। विविध भारती है, टीवी है, संगीत है, पुस्तकें, ये सब ऐसे साथी हैं जो अकेला नहीं होने देते।
और एक चीज़ और है अगर आपको लग रहा है अकेलापन है तो भाई ठीक है वो उस अकेलेपन में कुछ देर झपकी भी तो ली जा सकती है बुआ।
हम्म मतलब हम समझ रहे हैं तुम कह रही हो कि दोपहर वाली झपकी ले ली जाए, तो भाई यही तो हम कह रहे हैं।
हम्म।
लेकिन देखो ऐसा है, झपकी तो तब अच्छी आती है जब प्यारा सा गीत सुना जाए। और लेकिन हमारे एक साथी जो हैं वो बराबर झपकी लेकर ही कार्यक्रम में आते हैं।
हम्म हम्म।
सबने अपना अपना समय बता दिया है, दिनचर्या बता दी है, कब कौन झपकी लेता है। कुछ लोग कहते हैं भाई हम ले ही नहीं पाते, तो सबकी बातें पढ़ेंगे, अभी बातें करेंगे, अपनी भी कुछ बता देंगे।
हम्म।
हम्म तो भाई
मुझे लगा झपकी आ गई।
आँखों में तुम ही तुम ही कहोगी तो भाई ऐसे ही लगेगा ना कि इतना प्यार, इतनी मोहब्बत, तो बस आदमी उसमें डूब ही जाता है। हम्म?
और अक्सर जब हम दोपहर में खाना खाते हैं ना, यानी लंच जब करते हैं, उसके बाद ये हालत होती है कि थोड़ी थोड़ी नींद की झपकी आने लगती है और वो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ये हमारे शरीर की एक बहुत बड़ी ज़रूरत है, क्योंकि लंच करने के बाद खून में जो है ग्लूकोज थोड़ा सा बढ़ जाता है और जब ये अपने सामान्य स्तर पर वापस आता है तो दिमाग और मांसपेशियों को एनर्जी की थोड़ी सी कमी सी महसूस होती है, जिसके कारण हमें नींद सी आने लगती हाँ।
हम्म। जी। नींद आने लगती है। तो भाई जो दोपहर का भोजन होता है जो हम करते हैं, नींद की झपकी असल में सेहत के लिए अच्छी मानी जाती है। और भोजन में अक्सर हमें मम्मी पापा और घर के बड़े दोपहर में खाना खाने के बाद कुछ देर सोने की सलाह देते हैं। उस वक्त में ऐसा करना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। बचपन में तो भाई बिल्कुल नहीं अच्छा लगता था, क्योंकि बचपन में खेल कूद से कहाँ मन भरता था, लगता था ये समय नष्ट कर रहे हैं सोकर, इतने में तो और कितना खेल लेते हैं, है ना?
बिल्कुल। हाँ। <laughs> और इसीलिए जो बचपन होता है उसे दोपहर की नींद पसंद नहीं है, लेकिन जब थोड़े से हम बड़े होने लगते हैं और उस वक्त हमें एहसास होता है कि दोपहर की जो नींद है, खाने के बाद में लगता है कि कुछ देर अब आराम कर लिया जाए, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि समय ही नहीं मिल पाता और हम तरस तरस के रह जाते हैं उस थोड़ी सी झपकी के लिए।
हाँ। हम्म तब तो लगता है कि हाय बचपन में जब बुलाया जाता था तब क्यों नहीं सोते थे, है ना?
हम्म।
तो सेहत के लिए फ़ायदेमंद हो या नहीं हो, कुछ नहीं होता था। वैसे दोपहर की नींद उच्च रक्तचाप की समस्या से जूझ रहे लोगों के लिए और हृदय के स्वास्थ्य के लिए भी अच्छी होती है। इससे दिल की धड़कन कुछ हद तक धीमी हो जाती है और हृदय की कई बीमारियों की रोकथाम में मदद भी मिल सकती है इससे।
और ऐसा भी कहते हैं कि दोपहर की नींद से हार्मोनल जो बैलेंस है वो सही हो जाता है। डायबिटीज़, पीसीओडी और थायराइड जिनको है उनको तो ज़रूर से कुछ देर के लिए झपकी ले ही लेनी चाहिए।
ले ही लेना चाहिए, नहीं तो कम से कम आराम कर लेना चाहिए। जो आराम कुर्सी जैसे आती है जिसमें आप अधलेटे से हो जाते हैं, कम से कम उसमें करके आप आंखें बंद कर लें और पूरे अपने शरीर को ढीला छोड़ दें और ऐसा विचार करें कि आप कहीं मतलब डूब रहे हैं, ऐसा सोचें या विचार शून्य हो रहे हैं, तो एक तरीके से झपकी सी हो जाएगी, है ना।
हम्म।
और इससे क्या होता है कि हम जब लंबे समय से तक बैठ कर काम करते हैं तो जाहिर है कि हमारी पीठ वगैरह अकड़ जाती है, समस्या तो होती है, कमर में दर्द होने लगता है, आंखों पर जोर पड़ता है और कहीं ना कहीं इसका जो प्रेशर पड़ता है आंखों में, उसको कम करने के लिए अगर आप एक घंटे आधे घंटे की नींद ले लें तो बहुत फायदेमंद हो सकता है।
हम्म। और जो लोग बुआ दोपहर में कुछ देर सो लेते हैं उनकी कार्य क्षमता जो है उसमें भी थोड़ा सा सुधार हो जाता है, क्योंकि ये जो झपकी है हमारे मूड को बड़ा अच्छा बना देती है और हम पहले से ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं और आत्मविश्वास के साथ साथ सतर्कता भी बढ़ जाती है और याददाश्त भी हमारी ठीक रहती है और जो ऊर्जा है शरीर की वो बनी रहती है, सोचने समझने की सीखने की क्षमता थोड़ी सी बढ़ जाती है, रक्तचाप है वो भी सामान्य हो जाता है और थकान और सुस्ती वो दूर करने के लिए अगर हम थोड़ी सी झपकी ले लें तो कोई बुराई तो नहीं।
हाँ। हम्म। मतलब चोरी कर लेना चाहिए थोड़ा सा समय <laughs> नींद के लिए।
जी।
भाई यही तो हम भी कह रहे हैं और हमारे साथी भी यही कह रहे हैं कि दोपहर की झपकी दिन में कुछ देर की झपकी लेने से मूड बेहतर होता है, आंखों को भी कुछ समय के लिए आराम मिलता है, पहले से ज़्यादा एक्टिव होते हैं और आत्मविश्वास के साथ साथ याददाश्त भी ठीक होती है और फिर हम पूरे मनोयोग से हमारी प्रिय SAKHI SAHELI सुनते हैं। भाई क्या बात है।
क्या बात है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन आयुर्वेद कहता है कि ठंड के जो दिन होते हैं यानी कि सर्दियों के दिन में झपकी नहीं लेनी चाहिए, उस समय ना सोने की हिदायत दी गई है आयुर्वेद में।
हम्म। हाँ।
और ऑफिस हो या घर, लंच के बाद थोड़ी सी हल्की सी झपकी लेने की आदत बहुत सारे लोगों को होती है और जो लोग इसके आदी हैं, अगर उनको ये झपकी ना मिले तो उन्हें तकलीफ होती है और कई बार झपकी लग जाती है तो उन्हें शर्मिंदगी भी उठानी पड़ जाती है, क्योंकि आदत अनुसार बैठे बैठे आंख लग जाती है उनकी तो।
हाँ अक्सर कभी भाई हम्म और कहीं बैठक वगैरह हुई मतलब मीटिंग हुई तो उसमें थोड़ा सा ज़्यादा लगती है।
जी।
अच्छा कहीं ना कहीं क्या होता है कि एक समय तो ऐसा था कि अगर आपकी झपकी नहीं लग रही है तो आप हम लोग कहते थे ना कोर्स की किताब खोल के बैठ जाओ कितनी बढ़िया नींद आ जाएगी।
हम्म। <laughs> बिल्कुल सही बात है।
वो तो ऐसे नशे की तरह ऐसे ऐसे आदमी झूमता जाता है आंखें गड़ाता है अक्षरों में लेकिन कहीं कोई लाइन नज़र नहीं आती और आंखें एकदम झप से बंद हो जाती हैं है ना?
लेकिन ये झपकी झपकी जैसी ही होनी चाहिए, ये नहीं कि आप एक दो घंटे के लिए लिए चादर तान के सो गए, और ऐसा अगर करेंगे तो हमारी जो रात की नींद है उस पर बहुत बुरा असर पड़ेगा।
जी। हम्म हम्म।
इसलिए ये कुछ देर की, जिसे हम पावर नैप कहते हैं ना, तो वो थोड़ी देर की ही होती है, तीस मिनट तक की।
हाँ।
लेकिन अगर आपके शरीर में कोई ऐसी बीमारी है या आप इस समय रोगी हैं, बीमार चल रहे हैं, आपको ज़्यादा आराम की ज़रूरत है तो साठ मिनट या नब्बे मिनट तक भी इसकी अवधि को थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। बाकी अगर पावर नैप की बात की जाए तो तीस मिनट बीस मिनट काफ़ी है।
हम्म। पंद्रह से बीस मिनट बहुत है ना?
हम्म।
ये बड़ा मुश्किल है। अब सोने के लिए भी कहो उसमें आप समय की पाबंदी भी लगाओ तो भाई ये नहीं होता। अब नींद रानी आ गई तो उनकी मर्ज़ी है वो है रानी कह दिया रानी तो फिर वो अपनी मर्ज़ी से आती हैं तो फिर मर्ज़ी से जाती हैं।
हम्म, जब नींद ना आए तो क्या करूं, थोड़ा किचन में जाइए, कुछ अच्छा सा पकाइए, खाइए, सबको खिलाइए।
फिर सो जाइए।
<laughs>
फिर खाएँगे ज़्यादा तो सो जाएँगे।
अरे ज़्यादा क्यों खाना है, शाम का जो वक्त है वो तो अल्पाहार का होता है, तो थोड़ा थोड़ा खाना है और साथ में गर्मा गर्म चाय हो।
अरे देखो अभी दाल पकवान बताओगे तो कौन कम खा सकता है? फिर यही वाली बात हो गई। अच्छा बनाओ फिर कहोगे नहीं कम खाइए स्वल्पाहार कीजिए। अभी नींद सोइए तो पंद्रह मिनट बीस मिनट सोइए आधी घंटे एक घंटे मत सोइए। ऐसे नहीं पाबंदी लगाई जाती भाई देखो।
हम्म, मतलब लिमिट्स में नहीं रहना है।
नहीं नहीं अरे इन सब चीज़ों में नहीं रहना बाकी चीज़ों में रहना है। देखो पढ़ाई करनी है लिमिट में करनी है।
तो पहले अच्छा।
ठीक है? ठीक है?
अरे बुआ, फिर छोटे बच्चे हैं वो कहेंगे भाई हम तो बुआ जी की तरह करेंगे, फिर वो भी नहीं पढ़ेंगे।
हाँ तो ये ये बच्चे बोलते हैं यही हम बोल रहे हैं और क्या हम अपनी तरफ़ से थोड़ी कह रहे हैं।
अच्छा, तो दाल पकवान बताइए कैसे बनाएं हम दाल पकवान?
हाँ दाल पकवान जो है ये बहुत मस्त लगता है और आजकल जो का जो मौसम है इसमें चने की दाल तो अच्छी लगती है और ये एक तरीके से सिंधी भाई बंधु जो हमारे हैं वो बहुत अच्छे से खाते हैं बनाते भी हैं।
हम्म।
तो एक कप चने की दाल ले लीजिए और चार घंटे के लिए भिगो दे मतलब वो वाली चाहिए चने की दाल चने की दाल ही चाहिए बस ठीक है छिलके वाला चना नहीं चाहिए ये समझ लें हमारी साथियाँ।
हम्म।
और एक चौथाई टी स्पून हल्दी पाउडर नमक स्वाद के हिसाब से दो टेबल स्पून घी चाहिए एक टीस्पून ज़ीरा एक हरी चम्मच हरी मिर्च चाहिए बारीक कटी हुई आठ दस कड़ी के पत्ते ले लीजिए एक चुटकी हींग ले लें आधा टीस्पून अमचूर पाउडर यानी खटाई आपको चाहिए एक टीस्पून मिर्च पाउडर और चौथाई जो है चाय चम्मच गरम मसाला चाहिए।
हम्म।
दाल बनाने के लिए चना दाल जो भीगी हुई थी आपकी डेढ़ से दो कप पानी डालकर हल्दी पाउडर और नमक अच्छी तरह से मिलाकर दो सीटी आने तक प्रेशर कुकर में उसको कुक कर लें, यानी पका लीजिए पहले।
हम्म। हम्म।
और ढक्कन खोलने से पहले भाप को पूरी तरह से निकल जाने दें और एक गहरे बर्तन में घी गरम गरम कर लीजिए, उसमें ज़ीरा डालकर चटकने दीजिए।
बिल्कुल, दाल का मज़ा तो घी के तड़के में ही आता है।
अब है ना? हाँ भाई यही तो हम कह रहे हैं कि उसको घी में डालकर ज़ीरा अच्छे से चटकने दीजिए। अब हरी मिर्च, कड़ी पत्ता, हींग और खटाई जो पाउडर है वो अमचूर पाउडर यानी लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला डालकर कुछ सेकंड के लिए मसाले पकने के बाद प्रेशर कुक की हुई जो दाल है, चने की दाल और थोड़ा नमक डालकर अच्छी तरह से मिलाइए और मध्यम आंच पर बीच बीच में हिलाते हुए पकाएं। कुछ देर में दाल बस तैयार हो गई।
और पकवान?
पकवान जो है, हाँ ये थोड़ा सा है, दो कप मैदा चाहिए इसमें, दो टेबल स्पून घी चाहिए, एक टीस्पून ज़ीरा चाहिए, नमक स्वाद के हिसाब से, चौथाई कप इसमें दूध चाहिए।
हम्म।
और पकवान बनाने के लिए क्या है, एक परात में मैदा और अन्य सामग्री को मिला लें, यानी कि घी, अरे मैदा में ज़ीरा और नमक। और इसके बाद क्या है, पर्याप्त पानी डालते जाएं और सख्त आटा गूंथ लें। आटे को बारह बराबर भागों में तोड़ लीजिए। आटे के एक हिस्से को लगभग छः व्यास के गोल में बेल कर इसमें फोक की सहायता से छेद कर लें, यानी ये फूले नहीं, जैसे हम लोग मठरी बनाते हैं तो उसमें करते हैं या बीच में चुटकी काट लेते हैं, है ना, बना लीजिए और उसको ऐसे गोद लें जिसको कहते हैं ना, या आपके पास और भी चीज़ें होती हैं ना, जैसे कि आंवला वगैरह गोदने का जो सामान आता है उससे, नहीं तो आप चाकू से भी आप कर सकते हैं।
हम्म। फूलना नहीं चाहिए। तो बड़ी बड़ी मठरी जैसी बनानी है। हम्म। जी।
और इसको ताकि वो फूले ना, फिर एक कढ़ाई में तेल गरम कर लीजिए, पकवान को मध्यम आंच पर दोनों तरफ से कुरकुरा और सुनहरा भूरा होने तक तल लीजिए। दाल पकवान के साथ परोसने के लिए सामग्री भाई हरी चटनी अगर आप बना लीजिए तो बहुत ही बढ़िया है, फिर खट्टी मीठी चटनी बन जाए तो और सोने पर सुहागा हो जाएगा।
क्या बात है।
बारीक कटा हुआ प्याज ले लीजिए, हरा धनिया उस पर से सजाएंगे तो खाने में तो स्वाद बढ़ जाएगा। दाल पकवान परोसने के लिए दो पकवान को एक प्लेट पर रखें और दाल को समान रूप से इसके ऊपर फैला दीजिए। दाल के ऊपर हरी चटनी, हरी खट्टी मीठी चटनी फैलाइए और फिर उसके ऊपर कटी हुई प्याज और हरा धनिया छिड़क कर परस दीजिए। देखिए,
तो भाई इतना अच्छा अगर खाना खाएंगे, साथ में कोई साथ में मीठा मीठा सा गाना अच्छा सा बजता रहे तो खाने का आनंद जो है वो दुगना हो जाएगा।
हम्म हम्म हम तो सो जाएंगे उसके बाद। हम्म
ऐसे ही कुछ घर पर मेहमान आकर बैठ जाते हैं, भाई उनके लिए कुछ बनाना तो पड़ेगा ना। तो अब बनाते हैं हम सिंधी कोकी। आपने सिंधी दाल पकवान बनाए तो हमें भी याद है कि सिंधी कोकी भी बना सकते हैं।
अच्छा, हाँ, हम्म पीछे न रहना तुम, बताओ बताओ।
बिल्कुल। और ये ऐसा नाश्ता है ना बुआ कि इसे पिकनिक पर अगर हम जा रहे हैं क्योंकि बारिश का मौसम है तब भी बना कर ले जा सकते हैं या बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हैं।
हम्म
तो इसके लिए जो सामग्री चाहिए वो एक कप गेहूं का आटा, तीन चार टेबल स्पून घी जो कि मोयन के लिए हमें चाहिए, दो से तीन टेबल स्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया, दो टेबल स्पून पुदीने के पत्ते, एक छोटी चम्मच अदरक बारीक काटा हुआ और एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, और ज़्यादा पसंद है अगर खाना तो आप दो भी ले सकते हैं।
हाँ,
एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चुटकी हींग, एक चौथाई चम्मच ज़ीरा पाउडर ज़ीरा और एक चौथाई छोटी चम्मच अनारदाना या फिर अमचूर का पाउडर और एक चौथाई छोटी चम्मच अजवाइन लेना है। तो ये डालने से तो क्या होगा कि बादी नहीं करेगी या गैस नहीं होगी।
बिल्कुल।
और एक छोटी चम्मच दरदरी कुटी हुई काली मिर्च। इसके बाद में चाहिए नमक स्वाद अनुसार।
अब इसे बनाने के लिए एक बड़े से बर्तन में आटा लेकर इसमें हल्दी पाउडर, अजवाइन, जीरा, हरी मिर्च, अदरक, काली मिर्च, नमक, अनारदाना, हींग, जो भी मसाले हमने लिए थे वो सब डाल लीजिए।
हाँ, खटाई वाले और ये सारी चीज़ें।
और बहुत सारे लोग स्वाद बढ़ाने के लिए इसमें बारीक बारीक काट कर प्याज भी डालते हैं, तो वो भी आप इसमें,
प्याज भी डालते हैं, हाँ। लेकिन मूल रूप से जब इसका स्वरूप जो है उसमें प्याज नहीं पड़ता है।
हाँ, तो अगर आपको स्वाद बढ़ाने के लिए डालना है तो आप डाल लीजिए, बाकी जो मूल स्वरूप में बनाना है तो इसे हटा दीजिए।
जी।
और पराठे के लिए जिस तरह का आटा हम गूंदते हैं, ना सख्त ना बहुत मुलायम, इस तरह का आटा गूंद लीजिए और इसे 15-20 मिनट तक ढक कर रख दीजिए ताकि ये सेट हो जाए।
हम्म।
और अब मसल मसल कर बाद में इस आटे को चिकना कर लीजिए, इसकी लोइयां बना लीजिए और लोई को सूखे आटे में लपेट कर एक से दो इंच के व्यास में गोल बेल लीजिए और इस बेली हुई रोटी को गर्म तवे पर डाल दीजिए। थोड़ा थोड़ा सा हल्का सा इसको सेकना है 30-40 सेकंड के लिए। बाद में तवे से नीचे उतार कर चकले पर हाथ से थोड़ा सा दबाते हुए गोला बना लीजिए और फिर इसे बड़ा बेल लीजिए और थोड़ा मोटा ही रखना है, बिल्कुल पतला नहीं करना है इसे।
हाँ। जी।
और गरम तवे पर घी लगाकर सुनहरा होने तक सेकिए, कड़क कड़क। और जब इसे खाना है परोसे समय भी इसके ऊपर घी डालिए और चटनी, दही या अचार के साथ इसका आनंद लीजिए।
हम्म। और नहीं तो आप वैसे सादा भी इसको खा सकते हैं क्योंकि इसमें भरपूर मसाला पड़ा है।
जी,
कुछ लोग इसमें सिर्फ नमक, जीरा और काली मिर्च डालकर ही बनाते हैं तो उसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा लगता है। तो ये आपके ऊपर है कि इसमें कुछ चीज़ें अगर आप डालना चाहें तो कम ज़्यादा भी कर सकते हैं।
अब तो थामने का समय नहीं, विदा लेने का समय आ चला।
हम्म। बिल्कुल, क्योंकि कल फिर मुलाकात करनी है।
लेकिन विविध भारती का दामन जरूर थामे रखें क्योंकि इसके बाद और भी अच्छे प्रोग्राम सुनने को मिलेंगे।
जी।
और अब लेते हैं विदा। Chanchal Verma,
और बुआ का नमस्कार।
नमस्कार।
विविध भारती।